नमस्कार दोस्तों लब मंद्रा होगा यूट्यूब चैनल में परफिर से आपका स्वागत है दोस्तों आज मैं आपको जो प्रियोग बताने जा रहा हूं वैं माता हूं वेनों को बताने जा रहा हूं आज का जो परियोग है वह है पतीवशिकन जिहा मित्रों पतीवशिकन के बारे में मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ यदि आपका पती आपसे प्रेम नहीं करता गर पे शराप पी किया जाता है लड़ाई जगड़ा करता है बच्चों से लड़ाई जगड़ा करता है आपसे लड़ाई जगड़ा करता है बेवज़ाव है अपने माबाप के कहने पर आपसे लड़ाई जगड़ा करता है और आपके घर में किसी बेवचा किसी बिना कारण की भी लड़ाई चगड़ा करता है शराप पी किया जाता है, पैसे का बरबाद करता है, सम्मे का बरबाद करता है तो ये उन माताओं के लिए है प्रियू मैं ऐसे तो नहीं केंगा कि इस तोटके ची बाद पती आपका एकदम बिल्कुल आप गुलाम बना लेंगे लेकिन इतना है कि इस तोटके के बाद पैए आपका आपका हर आपकी हर बाद मनेगा और घर में लड़ाई जगड़ा बंद कर देगा शराब पीना तक बंद कर देगा और सुकसानती पुरूर का दामपत्य जीवन को बिताएगा मैं तरों जैसा कि मैं आपको उतादू जो पत्नी होती है वे घर की लाइफ लाइफ लाइन होती है किसी भी परिवार जहां औरत होती है वे उस परिवार की लाइफ लाइन होती है यदि उसी लाइफ लाइन को अच्छे से नहीं रखा जाता हूँ उसका ही दुराचार किया जाता है जैसे वे जूटे बर्तन माय दिया, घर का सारे है, कारे करती है लेकिन फिर भी उसके बाद भी उसके वे प्रेम जो मिलना जाएए जो रिस्पेक्ट मिलनी जाएए वे नहीं मिलती ना पती से प्रेम मिलता ना घर वालों से गर में ग्रेक लेश लेता उसकी वज़े से वे घर का सारा दिन का काम भी करती है और उसकी वज़े से उसे शाम को ये जी जे सब भी चेलनी पड़ती है और इसके बाद यदि उनसे प्रेम नहीं मिलता तो वे हमेशा कुछ ना कुछ गलत करने का सोचती रहती है और भगवान को या किसी अन्ये को इसके लिए दोशी ठराती है या कुछ की किसमत को दोशी ठराती है तो उन मातां को कहने के चाओंगा यदि आप इस टोटके को कर लेती है तो आपका जीवन सफल वे एकदम बिल्कुल सुखी हो जाएगा और आपका पती आपको हमेशा प्रियार करेगा वेदी बताने से पहले मैं कहूंगा अगर अब तक आपने हमारा लम मंत्रा उपाई यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और पैल आइकन को तमाना नहीं बुलें ताकि आगे चलकर हम आपको और भी टोटके बे मंत्र बता पाई बेनों को करना है, यह बहुत जादा कोई बड़ी वीदि नहीं है उनको घर से बाहर जाने या दो तीन गंडे एक्स्टा निकालने की जरूरत नहीं है ना अंधेरी में रात को करने की जरूरत है आपको अपने बीस्तर पर अपने कमरे में ही इस कारे को करना है और असान सी जो इसके अंदर सामगरी चाहिए वह है इलाइची जो कि आपको असानी से आपके रसोही में मिल जाती है और अब दिन में इसे रसोही के कारे में हमेशा पर्यों करते हैं चाहिए में किसी भी चीज़ में आप हमेशा पर्यों करते हैं आसानी से यह आपको मातर तीन इलाइची गया शकता है, नाद होकर सुच्छो जाएं, और शनीवार या शुकरवार की रातरी को आप इस कारे को कर सकते हैं, शुरू करना है। आपको क्या करना है मातर तीन इलाइची लेनी है और जब आप ये तीन इलाइची लेनी है तो ये अपने पास रखकर अपने मस्तक्ष पर वे अपनी आंकों पर लगाए और उसके बाद आप को क्या करना है तीन इलाइचीों को किसी अपने पल्लू में भी मान सकते हैं आपको अपने दिल की साइड जो वहाई तरफ है आपकी जो वहाई भागए अपने दिल के तरफ वहाँ इसे अपने छुपाकर रखनी है आपको लगा था तीन दिन इसे अपने पास रखना है आपको क्या करना है इसे वहां रख लें आप रखकर इसे अपने दिल के पार उसके बाद आपको क्या करना है तीन दिर निस तरीके से आपको यह इलाचे रखनी है और एक मंतर का उचान करना है और आपको क्या करना है इसे ही इसी तरीके से आपको कर देना है उसके बाद एक म चाण करना है मंत्र इस तरीके से हैं इस मंद्र का आपको जाब करना है इन तीना इलाइचियों को अपने पल्लों से रुमाल से वहां से निकालना है और निकालकर अपने जो आपका गुतांग है आपके गुतांग के इसे इस्तरीयों को लगाना है उस तरीके से अपने गुतांग को सुबह उटते ही आपको यह कारे करना है जैसे हैं आप सुबाँ उटें अपने गुटांग पर इनो तीन एलाइचों को लगा लें और फिर से इसे रखें दें तीन दिन आपको इसी तरीके से इस कारे को करना और इस मंदर का जाब करना है और उसके बाद आप अपने गुटांग पर जरूर लगाएं और आपको पूरे अपने सरीर पर इसके साथ लगाना है और अपने गुटांग पर लगाएं жके कापने पत्यजिय ऑप किसी भी सबजी में वी तरीके में थिक एक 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 हिलाईची करके तीन दीन लगा था खिलात है ये ITY कारे को करने में आपको साथ दिन लग लग खे शे दिन लग ही तीन लगmost उनुद मों मन्द्रगinha ऑपको शाएक और इस पुछ रूग मना पती करने में, पत्री मात्र चुट्टियों में, में में शहसो की वे खुश्या दी रहेगी इस इक साथ में आपके बविश्र के मंगल काम ना करते हैं आपसे इजाज़त लेते लेते मैं आपको एक बात और करूंगा जिन नहीं तिन आप इसकार्यों को करें केवल अपने तक रखें किसी और को नहीं बताएं और अगर आपक